तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. हम लोग अपनी बातों को शुरू करेंगे गाइस Backlash 2024 की Betting odds से। तो भाई पहले तो दो ही मैचेस अनाउंस थे, लेकिन ऑल ऑफ अ सडन तीन और मैचेस ऐड कर दिए गए स्मैकडाउन में। एंड अभी Backlash का कार्ड ऑलमोस्ट फाइनलाइज हो गया है, लेकिन जो अभी लेटेस्ट तीन मैचेस अनाउंस हुए भाई उसकी ऑड्स निकल के नहीं सामने आई है। तो स्टार्टिंग में जो दो वर्ल्ड टाइटल मैचेस अनाउंस हुए थे भाई उनकी ऑड्स हम लोग देख लेते हैं। बेट ऑनलाइन की तरफ से कहा जा रहा है according to the odds Priest and Rhodes are heavily favoured at minus four thousand to retain their titles against their respective challengers with Styles and Uso listed as plus thousand underdogs. These odds uh, uh, offer a glimpse into the potential outcomes of these highly anticipated matches. कहा जा रहा है कि डायमंड प्रेस्ट वर्सेज जो जे उसो का मैच है, इस वाले मैच के अंदर Damian Priest minus four thousand के ऑड्स के साथ फेवरेट है, प्लस थाउजेंड के ऑड्स के साथ जे उसो अंडरडॉग है। सेम है ये Cody Rhodes versus AJ Styles के मैच के साथ, उनके भी मैच में सेम ऑड्स है। Cody Rhodes minus four thousand के साथ फेवरेट है, तो वहीं पे भाई हमारे जो एजे स्टाइल्स है फिनोमिनल वन वो अंडरडॉग है प्लस थाउजेंड के ऑड्स के साथ। तो दोनों वर्ल्ड टाइटल मैचेस बहुत ही ज़्यादा प्रेडिक्टेबल है, बिल्कुल सेम ऑड्स है दोनों के लिए। एंड एजे स्टाइल्स जे उसो जो कि बहुत अच्छा मैच देंगे, लेकिन इसके बावजूद वो टाइटल नहीं जीतेंगे। अब एंडिंग ना भाई काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि एंडिंग किस तरीके से होती है, because Cody versus अपना जो एजे स्टाइल्स का मैच है उसमें मैं श्योर हूँ कि वहाँ पे कोडी क्लीन जीत सकते हैं, लेकिन डायमंड प्रीस्ट वर्सेज जे उसो का मैच क्लीन एंड नहीं हो सकता मेरे हिसाब से, अगर जे उसो हार रहे हैं तो। तो अभी के हिसाब से भाई यह है Betting odds कुछ इन दोनों को लेकर। बाकी तीन और मैचेस अपना ब्लड लाइन का मैच हो गया, उसके बाद विमेंस टैग टाइटल्स का, then बेली वाला मैच हो गया, तो इनके लिए भी ऑड्स एक दो दिन में I think कल परसों तक आ ही जाएगी, तो जब वो आएगी तो मैं आपको बता दूंगा। अभी के हिसाब से वर्ल्ड चैंपियनशिप तो ऑब्वियसली भाई हैंड्स चेंज नहीं करेगी, because WrestleMania के बाद का पहला ही पीएलई है एंड अभी ड्राफ्ट भी चल रहा है भाई, तो इतनी जल्दी WWE इतना सब कुछ सेकअप नहीं कर देगी। तो क्या आपको लगता है कि दोनों का डिसीजन सही होगा अगर चैंपियंस रिटेन करते हैं तो? कमेंट करके आप लोग अपने ओपिनियंस बता सकते हो। बाकी अभी के हिसाब से भाई बेट ऑनलाइन का ये कुछ कहना है, बेट ऑनलाइन की बेटिंग और से कुछ कहती है कि जो हमारे चैंपियंस है भाई वो अपनी टाइटल रिटेन करेंगे एंड जो चैलेंजर्स हैं वो मैच हारेंगे Backlash में फ्रांस के अंदर। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है Baron Corbin को लेकर। तो भाई Baron Corbin को ड्राफ्ट किया गया फ्राइडे नाइट स्मैकडाउन में एंड अब वो एनएक्सटी से वापस आते हुए दिखेंगे मेन रोस्टर में। हालांकि पहले बताया गया था कि वो ब्रॉन ब्रेकर के साथ टैग टीम के तौर पर ही देखने को मिलेंगे, लेकिन अभी ये प्लान्स चेंज हो चुके हैं एंड जो Baron Corbin है एंड ब्रॉन ब्रेकर की टीम है वो सेपरेट हो चुकी है, स्प्लिट हो चुकी है। अब Baron Corbin जाने वाले हैं स्मैकडाउन में। ऐसा क्यों है एंड क्या Baron Corbin के कैरेक्टर के साथ कुछ चेंजेस होने वाले हैं, तो भाई वो सब कुछ हम लोग देख लेते हैं। फाइटफुल का कहना है Baron Corbin and Bron Breakker were drafted to separate brands during the draft because WWE sees a major single star in Breakker. In addition, Corbin is likely to get a renewed look on the SmackDown brand. तो फाइटफुल का कहना है कि इनकी टैग टीम पहले तो स्प्लिट इसीलिए हुई because WWE Bron Breakker के अंदर एक मैसिव, एक मेजर सिंगल स्टार देखती है एंड वो है भी है भाई, वो सिंपल दिखता है कि उनके अंदर वो पोटेंशियल है। तो अगर ये स्क्वैश मैचेस खत्म हो जाए उनके तो भाई एक प्रॉपर फ्यूड वगैरह उनको दी जाए तो ये ज़्यादा बेटर होगा। बाकी Baron Corbin की हम लोग बात कर रहे हैं तो Baron Corbin को लेकर अपडेट ये है कि पॉसिबली हो सकता है कि Baron Corbin को WWE एक रीन्यूड लुक दे स्मैकडाउन के ऊपर, यानी कि उनको एक नया लुक, एक नया गिमिक दे सकती है। हालांकि एनएक्सटी के अंदर उनको अच्छा क्राउड रिस्पॉन्स मिल रहा था, लोग उनको अप्रिशिएट करने लगे थे, जो कि उनको अपने करियर में बहुत कमी मिला है। वैसे मैं भाई एनएक्सटी के अंदर वो सही थे, तो मुझे नहीं समझ आ रहा है कि ये वापस से कैरेक्टर क्यों चेंज करना, क्या करना। लेकिन हाँ भाई कहीं ना कहीं ये भी है कि मेन रोस्टर के जो लोग हैं, जो फैंस हैं, आई मीन सुपरस्टार्स नहीं, मेन रोस्टर के जो फैंस हैं जो देखते हैं रॉ स्मैकडाउन हमेशा, उनको शायद Baron Corbin को लेकर अपना जो है ना माइंडसेट चेंज करना पड़ेगा। बिकॉज बहुत सारे लोग को मैं स्टिल देख रहा हूँ कि अभी भी ट्विटर पर वही कह रहे हैं कि अरे ये बोरिंग फिर से आ गया, बोरिंग कॉर्बिन फिर से आ गया। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं आप कितना भी कैरेक्टर चेंज करो, लुक चेंज करो, अफेक्ट करेगा ही करेगा अगर फैंस क्रिटिसाइज़ करते रहेंगे तो। हालांकि एनएक्सटी वाले फैंस पसंद करने लगे थे Baron Corbin को, लेकिन ये ड्राफ्ट मूव शायद से या तो Baron Corbin के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा साबित होगा, नहीं तो फिर वापस से भाई वही सर्कल वाली चीज़ होगी, वापस कहीं Baron Corbin उस जगह पे ना आ जाए जहाँ पे कि वो पहले थे। तो आई होप कि ऐसा बिल्कुल कुछ ना हो। बाकी अभी के हिसाब से इनको लेकर WWE एक नया गिमिक, एक नया लुक प्लान कर सकती है, कुछ कहना है फाइटफुल का। एंड इनकी टैग टीम का स्प्लिट इसलिए हुआ है because Bron Breakker को WWE एक मेजर सिंगल सुपरस्टार के तौर पर आगे देखना चाहती है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में एंड gunther Cody Rhodes को लेके। तो सपोज भाई gunther वर्सेस Cody Rhodes का मैच होता है, हाइपोथेटिकली सोचो भाई, तो बहुत अमेजिंग साउंड करता है, बहुत मैसिव मैच सुनने में लगता है कि यार बहुत बड़ा मैच है, भले टाइटल के लिए हो चाहे ना हो, लेकिन ये बड़ा मैच लगता है। अब ऐसे में gunther गोरिल्ला पोजीशन के साथ इसके बारे में ही बात करते हैं। Gunther says that him and Cody Rhodes are made to be enemies, he can see this match happening next year. Gunther का कहना है कि वो खुद एंड Cody Rhodes ये ना ऐसा सोचते हैं कि ये दोनों एक दूसरे के दुश्मन बनने के लिए ही बने हैं, मतलब WWE के अंदर ये दोनों हैं अगर तो एक दूसरे के दुश्मन बनने के लिए ही हैं। इनको लगता है कि अगले साल हमारा मैच हो सकता है, यानी कौन सा, gunther वर्सेस Cody Rhodes का। अब मुझे नहीं पता भाई कि अगर ये मैच होगा जब भी होगा, अगले महीने हो या अगले दिन हो या फिर अगले साल हो, अगले हफ्ते हो, तो सर्कमस्टेंसेस क्या होंगे वो बिल्कुल नहीं पता। क्या ये वर्ल्ड टाइटल मैच होगा, एंड अगर ये वर्ल्ड टाइटल मैच होगा तो उस टाइम चैंपियन कौन होगा, क्या कोडी होंगे या फिर gunther को वर्ल्ड चैंपियनशिप मिल जाएगी। तो बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे, लेकिन भाई जब भी ये वाला मैच होगा मैसिव ही मैच होगा, बिकॉज इस मैच को मेजर मैच बनाने के लिए टाइटल की एक्चुअली में नीड है ही नहीं, ये बिना टाइटल के भी एक बैंगर मैच हो सकता है। अब बहुत ही तगड़ा ये मैच होगा, gunther भी वही कहते हैं, उन्हें लगता है कि ये दोनों सुपरस्टार्स, मतलब gunther को खुद लगता है कि वो और कोडी ये दोनों सुपरस्टार्स जो हैं एक दूसरे के दुश्मन बनने के लिए ही बने। तो भाई मतलब मान के चलो अगर ये सही में ऐसा कुछ है तो डेस्टिनी अगर ये चाहती है तो मैच बहुत अच्छा हो सकता है। अभी के हिसाब से भाई यही कुछ अपडेट है इनको लेकर जो कि gunther ने खुद ही से दी है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं हम लोग BABYFACE Roman Reigns के बारे में। कहीं ना कहीं हम लोगों ने दिमाग में बिठा लिया है कि roman Reigns सब वापस आएंगे तो BABYFACE Roman बन के ही आएंगे, बट क्या आपको पता है कि WWE ने अभी तक अपना डिसीजन ही फाइनलाइज नहीं करा है। अपडेट्स का कहना है कि WWE has not even finalize their decision on Roman Reigns return currently, यानी कि roman Reigns के रिटर्न के ऊपर WWE का कुछ भी ऐसा मोहर नहीं मरा है कि ये आएगा तो हील बन के आएगा या बेबी फेस बन के आएगा। अभी देखो ना, अगर आप ध्यान से सोचो तो कॉन्फ्लिक्टिंग चीज़ें लग भी रही है। अगर आप टेलीविजन पर देखोगे तो roman reigns का अगेंस्ट चीज़ें हो रही है, सोलो सिकोआ वगैरह हील है एंड रोमन के अगेंस्ट काम कर रहे हैं। मतलब सिंपल सी बात है भाई, नॉर्मल केमिस्ट्री होती है भाई हील फेस की, तो अगर वो सामने वाला हील है, सोलो सिकोआ हील है, तो रोमन फेस बन के आएंगे। लेकिन वही दूसरी तरफ जब रोमन का पहला रिएक्शन निकल के सामने आया रेसलमेनिया के बाद ट्विटर पे, उन्होंने एक शब्द भी नहीं बोला, लेकिन उनके फेशियल एक्सप्रेशन से ना साफ दिख रहा है कि वो स्टिल उसी घमंड में चूर हैं, वही ट्राइबल चीफ वाले घमंड में, उसी रुतबे में, एंड अभी भी वो सेम हील वाइब्स आ रही है। तो पहले तो कॉन्फ्लिक्ट भाई यहीं पे हो गया। दूसरा ये कहना है कि WWE ने अभी तक अपना डिसीजन फाइनलाइज नहीं करा है roman reigns को लेके, एंड अगर करा भी है तो बहुत ज़्यादा सीक्रेट है, मतलब बहुत कम लोगों को पता। लाइक मैंने आपको पहले ही बताया था कि ब्लड लाइन की स्टोरी के इनपुट सिर्फ Paul Heyman, Rock, Roman Reigns, Triple H, कुछ चुनिंदा लोगों को मालूम है भाई, निक खान वगैरह को। तो इसलिए भाई ये तो बहुत मुश्किल है बताना कि रोमन फेस बन के आएंगे या हील बन के आएंगे, लेकिन ये लास्ट मोमेंट तक भी चीज़ चेंज हो सकती है। कहने का मतलब है कि अगर WWE ने डिसाइड करके रखा है कि रोमन फेस बन के आएंगे तो ये लास्ट मोमेंट पे भी चीज़ चेंज हो सकती है, हील बन सकते हैं रोमन, because एक जो हील कैरेक्टर था रोमन का ना भाई, ये कोई मजाकिया कैरेक्टर नहीं था, ये एक ऐसा कैरेक्टर था जिसने WWE को मिलियंस का प्रॉफिट कराया है, इंटरनेशनल शोज सोल्ड आउट करने में हेल्प कराया है। तो WWE इसको चेंज करने से पहले हजारों बार सोचेगी, तो इसलिए हम लोग ऐसा नहीं कह सकते कि ये लॉक हो गया वो बेबी फेस बन के आएंगे, ये वाली बात है अभी यहाँ पे। खैर गाइस हम लोग बात कर लेते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में, एंड ये है Pg Era को लेके। तो Pg Era खत्म होने का मतलब एग्जैक्ट है क्या? रेसलिंग ऑब्जर्वर न्यूज़ लेटर की अपडेट थी कि WWE धीरे धीरे मूव ऑन कर रही है Pg Era से, लेकिन इसका मतलब क्या है? तो फाइटफुल का कहना है कि Pg Era से मूव ऑन करने का मतलब ये है कि Pg Era धीरे धीरे खत्म तो होगा, लेकिन आपको जो टेलीविजन पे वो पीजी रेटिंग देखने को मिलती है, शायद आपने नोटिस करा हो, वो टीवी पीजी जो लिख कर आता है वो लिख के आते ही रहेगा। एंड वो इसलिए भी है because भाई WWE को दोनों चीज़ें बैलेंस करके रखनी है। मतलब एक दिखावा वाली बात होती है ना कि हाँ हम टीवी पीजी भी दिखा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हमारा जो प्रोडक्ट है वो अब उतना ज़्यादा पीजी नहीं है। तो ये वो वाली बात है। Pg Era खत्म होने का मतलब ये नहीं है कि टीवी पीजी साइन भी हट जाएगा, वो साइन रहते हुए भी, वो साइन दिखाते हुए भी WWE चाहे तो Pg Era से धीरे धीरे मूव ऑन कर सकती है। एंड I think इसमें भाई कम से कम दो तीन साल लगेंगे, because एक एरा खत्म होने में ना भाई एक प्रॉपर ट्रांजिशन लेना पड़ता है। तो नेटफ्लिक्स पर जाएंगे तो उसके बाद ये चीज़ें स्पीड अप हो जाएगी, लेकिन अभी के हिसाब से टीवी पीजी साइन के साथ भी WWE मूव ऑन कर सकती है Pg Era से, ये कुछ बताया जा रहा है। फिलहाल गाइस बस इस वीडियो के लिए कुछ अपडेट्स थे, I hope आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मिले तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।